अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर silai machine कटर लगाने के बाद सुई से धागा बाहर निकाल देती हो तो इसको कैसे ठीक करते हैं। तो ये देखें, सबसे पहले तो आपने टेंशन स्प्रिंग देख लेना है, वो ज़्यादा टाइट ना हो, टेंशन पोस्ट जो है वो लूज होती हो। अगर टेंशन की सेटिंग बिल्कुल ओके हो फिर भी सुई से धागा निकल जाता हो तो उसकी सेटिंग करने के लिए आपको वाइपर और केम की सेटिंग करना पड़ती है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वाइपर की सेटिंग और केम की सेटिंग जो है वो कैसे करते हैं। ये देखें, टेंशन बिल्कुल ओके है लेकिन फिर भी धागा जो है वो सुई से निकल जाता है या थोड़ा काटती है। तो उसको सेटिंग करने के लिए आपने सबसे पहले ये वाइपर खोलना, वाइपर खोलकर थोड़ा सा शटल की तरफ कर देना, इससे कटर की स्पीड थोड़ी सी स्लो हो जाती है और धागा जो है मशीन वो ज्यादा छोड़ने लग जाती है। ये देखें, आप चेक करें, अगर यहाँ पे भी सेटिंग इसकी ओके नहीं होती तो फिर इसकी सेटिंग जो है वो केम से होनी है। ये आप देख सकते हैं कि वाइपर थोड़ा सा आगे लगाने से कटर जो है वो धागा तो काट रहा है मगर सुई में थोड़ा सा छोड़ा है, कभी निकल जाता है। तो इसकी केम की सेटिंग जो है वो आउट है। तो इसको कैसे ठीक करना है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपने हेड ऊपर उठा के ये चेक करना है कि कटर की जो लेंथ है वो पूरी है। अगर कटर की लेंथ पूरी है तो कटर पूरा लग रहा है तो फिर उसकी केम की सेटिंग बाद में करनी है। ये देखें, आपने ये दस की चाबी से थोड़ा सा लूज़ करने के बाद थोड़ा सा इसको पीछे कर देना है ताकि कटर की लेंथ जो है वो पूरी हो सके। उसके बाद मैं आपको इसकी केम की सेटिंग बताता हूँ कि केम की सेटिंग से इसकी लेंथ जो है वो कैसे बढ़ाई जा सकती है। बेसिकली होता ये है कि अगर कटर की मूवमेंट पूरी हो, लेंथ पूरी हो तो मशीन जो है वो धागा ठीक काटती है और नीडल जो है वो पूरा काटती है। ये टेंशन भी पूरी रिलीज होनी चाहिए। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ, ये होती है इसकी केम कटर वाली। इस पर दो स्क्रू लगे होते हैं, ये आपने लूज़ कर लेने हैं दोनों। लूज़ करने के बाद आपने इसको बिल्कुल तकरीबन दो एम एम, ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो एम एम नीचे को करना। नीचे को करने के बाद आपने थोड़ा सा टाइट करना। इससे ये होगा कटर की जो लेंथ है वो ज़्यादा बढ़ जाएगी। बढ़ने के बाद ये होगा कटर जो है वो थोड़ा स्लो हो जाएगा और पूरा जो है वो लगेगा। इससे ये होगा कि कटर की जो सेटिंग है वो बिल्कुल ओके हो जाएगी और निडल जो है वो धागा पूरा काटेगी। ये देखिए, अब कटर की जो मूवमेंट है वो पूरी हो रही है। उसके बाद मैं अब आपको लगा के चेक करवाता हूँ। सिलाई के पहले जो थी मशीन वो धागा बहुत कम काट रही थी और बिल्कुल सुई से निकल जाता था। ये देखिए, अब लेंथ ज़्यादा बढ़ गई है और यहाँ पे ये ओके है। आपने एक बात का ख़ास ख्याल रखना है, जब भी आपने कटर की टाइमिंग करनी है तो स्क्रू आपने फुल टाइट करने हैं। ये अगर थोड़े से भी लूज रह गए तो ये सारी सेटिंग जो है वो आउट हो जाती है, इसीलिए आपने इसको अच्छे तरीके से टाइट कर देना है। अब ये है वाइपर। वाइपर को हमने बहुत ज़्यादा आगे कर दिया था जिससे सुई जो है वो धागा ज़्यादा छोड़ रही है, इसलिए इसको थोड़ा सा पीछे करके यहाँ पे इसकी ओरिजिनल सेटिंग थी वहाँ पे रख के इसको टाइट कर देंगे। ये देखें, ये इसकी कटर की होती है सेटिंग। कटर की अगर आप मुकम्मल वीडियो देखना चाहते हैं तो ये बना के रिसेंटली अपलोड की हुई है, वो आप देख के वहाँ से सीख सकते हैं। उसकी मुकम्मल सेटिंग, कटर को चेंज करना कैसे तब्दील किया जाता है, कटर की टाइमिंग कैसे होती है, ये सारा कुछ दिखाया गया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली वीडियो आसानी से मिल सके। अल्लाह हाफिज़।